हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। iOS 17 का बेटा 3 एप्पल ने किया था कल रिलीज और आज जो है Public Beta रिलीज कर दिया है। अगर आपको Public Beta डाउनलोड इंस्टॉल करना है तो वीडियो देखना पूरी तरह से, ताकि आपको सारी चीजें जो है समझ में आ जाए। मैं इस वाले आईफोन पे मेरे iOS 17 का Public Beta डाउनलोड इंस्टॉल करके बताऊंगा। बेटा अपडेट है, छोटे मोटे प्रॉब्लम्स रहेंगे, लेकिन पब्लिक के लिए है तो आपको क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, वीडियो देखिए पूरा समझ में आ जाएगा आपको। और न्यू फीचर्स वाला वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ जो iOS 17 के पूरे फीचर्स कवर करता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में पहले कमेंट में पिन रहेगा, तो वो देख लेना। ये वीडियो देखने के बाद उसको देखकर फिर आप सोच सकते हैं कि आपको ये नए फीचर्स अभी चाहिए या फिर नहीं चाहिए। अभी देखिए ये जो आईफोन है मेरा iPhone 14 है, iPhone XS, XS Max, iPhone XR से लेके iPhone 14 Pro, Pro Max और उसके पीछे जितने आईफोन्स है, यानी कि iPhone 11 की सीरीज, 12 की सीरीज, SE की सीरीज, ये सभी के लिए, SE मतलब SE2 और SE3, इन सभी के लिए iOS 17 जो आया हुआ है उसके पुराने iPhone 7, iPhone 8, iPhone 10, इनके ऊपर iOS 17 आपको देखने नहीं मिलेगा। तो वो लोग अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो ये सब करके फायदा नहीं है, लेकिन उसके बाद वाले फोन वाले देख रहे हैं iPhone XR, XS, XS Max वाले, उन लोगों के लिए जो है iOS 17 डाउनलोड इंस्टॉल करना पॉसिबल है। अब यहाँ पे हम लोग सेटिंग जनरल सॉफ्टवेयर अपडेट में चले जाते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं क्या हमको देखने मिलता है या नहीं iOS 17। तो यहाँ पे iOS 16 हमको देखने मिल रहा है। अगर आपने बेटास के लिए पहले साइन अप किया था iOS 16 के, तो आपको यहाँ पे बेटा अपडेट के अंदर जाकर iOS 17 का बेटा भी देखने मिल सकता है। लेकिन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बताता हूँ कैसे आपके फोन में ये चीज देखने मिलती है। अभी मेरे एप्पल आईडी से साइंड अप है बेटा अपडेट्स के लिए, इसलिए यहाँ पे देखिए मेरे एप्पल आईडी है और यहाँ पे ये बता भी रहा है। अगर मैं इसको टैप करूंगा, डिफरेंट एप्पल आईडी करूंगा तो यहाँ पे फिर नहीं दिखाएगा। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कैसे आप साइन अप कर सकते हो iOS 17 के Public Beta के लिए। सबसे पहले अपने सफारी ब्राउजर में चले जाओ, यहाँ पे आप टाइप करो beta dot apple dot com. Safari के अलावा कोई भी ब्राउजर से करेंगे चलने वाला नहीं है। बहुत लोग को जो है क्रोम का इस्तेमाल करना होता है, तो क्रोम का इस्तेमाल आप कीजिए, लेकिन ये काम के लिए आप सफारी ब्राउजर का ही इस्तेमाल कीजिए। क्रोम पे भी हो सकता है अभी, क्योंकि प्रोफाइल आप डाउनलोड नहीं करते, लेकिन फिर भी आप सफारी पे करेंगे तो ज्यादा सेफ रहेगा। अब यहाँ पे एप्पल का बेटा प्रोग्राम आपके सामने नजर आ रहा है आपको। अब यहाँ पे नीचे चले जाओ, यहाँ पे साइन इन और साइन अप दो ऑप्शन है। साइन अप कर लो आप, क्योंकि आप पहले से साइन अप नहीं हो। अगर साइन अप होते तो वहां पे ही दिखा देता आपको। अब यहाँ पे आपको अपने पासवर्ड के साथ जो है एप्पल आईडी के अंदर लॉगिन करना है। कभी कभी फेस आईडी से भी कर सकते हो। अभी फोन मैंने अभी भी सेटअप किया, इसलिए मुझे पासवर्ड डालना पड़ेगा यहाँ पे। अभी देखिए मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया है। ये I D M S A जो वेबसाइट है इसको ओपन होने दो और यहाँ पे गाइड आपको मिल जाएगी कैसे करना है, क्या करना है, तो आपको इसकी फिक्र करने की जरूरत नहीं। जो मैं बता रहा हूँ उसको ही आप ध्यान से सुनिए। यहाँ पे गेट स्टार्टेड लिखा है iOS 17 के अंदर, एनरोल your iOS device लिखा है, इस पे टैप कर लो। और उसके बाद आपको ये बताएगा कि बैकअप वगैरह करना है, तो ये चीज आपको कर लेनी है, वो भी बताता हूँ कैसे करना है। आप यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन प्रोफाइल भी डाउनलोड कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो, लेकिन सब करने की जरूरत नहीं। ओपन बेटा अपडेट्स करके लिखा है, सीधा आप यहाँ पे आ जाएंगे। कहाँ पे आ जाएंगे? Setting general about software update के अंदर आपको एक नया टैब देखने मिलेगा बेटा अपडेट्स का। यहाँ पे जाइए, यहाँ पे टैप कीजिए Public Beta के ऊपर और यहाँ से iOS 17 का Public Beta, और यहाँ से पीछे हो जाइए। अब ये चेक करेगा अपडेट के लिए और यहीं से आपको iOS 17 का Public Beta अपडेट जो है वो देखने मिल जाएगा। अभी iOS 17 का Public Beta अपडेट जो है ये 6.25 GB का अपडेट है। इतना बड़ा अपडेट है, क्यों है? क्योंकि पूरा जो iOS system है वो यहाँ पे री किया जा रहा है ताकि आपको जितने फीचर्स है वो सारे अभी के अभी देखने मिल जाए। अपडेट करने से पहले कुछ बातों का ध्यान आपको रख लेना है। वो क्या बात है, आपको आपके आईफोन का बैकअप जो है बना लेना है iOS 16 का। अगर आप नहीं बनाते हो तो बाद में आपको iOS 17 से 16 पे डाउनग्रेड करना है तो 16 का डेटा लॉस हो जाएगा, क्योंकि 17 पे बनाया हुआ बैकअप 16 पे री इंस्टॉल नहीं किया जा सकता। तो आप क्या कर सकते हो, आप अपने एप्पल आईडी में जाके अगर आपने storage खरीदा हुआ है 200 जीबी तक का या उससे ज्यादा का भी, तो आप जो है यहाँ से बैकअप बना सकते हो। आईक्लाउड बैकअप यहाँ से ऑन कर लो और फिर आईक्लाउड storage जो है वो परचेज करके बैकअप बना लो, या फिर पीसी या मैक पे फ्री में बैकअप आप बना सकते हैं। बैकअप बनाना जरूरी है अगर आपको वापस कभी आना है तो, नहीं आना है तो कोई बात नहीं। तो चलिए अब डाउनलोड इंस्टॉल करते हैं iOS 17 public beta, और उसके बाद इसके अंदर परफॉर्मेंस में क्या डिफरेंस आया है, Battery health गिरी है नहीं गिरी है, वो सब चीजें आपको बता दूंगा। क्योंकि अपडेट से पहले जो Battery health है मेरे फोन की वो आप देख लीजिए, आपके सामने है, हंड्रेड परसेंट है। हो सकता है अपडेट के बाद गिर भी जाए, तो गिरती है नहीं गिरती है ये देखने के लिए सबसे पहले हम करते हैं इसको डाउनलोड एंड इंस्टॉल। तो guys finally download and install हो चुका है iOS 17 का Public Beta हमारे iPhone 14 के ऊपर। अब बिफोर एंड आफ्टर वाले जो हम चेक करते हैं कि क्या चेंज आया है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे अपडेट से पहले 16.5.1c था, जिसमें से आप में से मैक्सिमम लोग जो है चल रहे होंगे, जो कि स्टेबल वर्जन है, और उसका C यानी कि सिक्योरिटी रिस्पॉन्स अपडेट आया हुआ है। अपडेट से पहले का जो अवेलेबल फ्री स्पेस था वो था 498.49 जीबी का। अपडेट से पहले का जो modem फर्मवेयर था वो था 1.70.02, और अपडेट से पहले ये जो है बिल्ड नंबर्स थे, एक बिल्ड नंबर जो सॉफ्टवेयर अपडेट था मेजर उसका था, और दूसरा ये सिक्योरिटी रिस्पॉन्स अपडेट वाला था। अपडेट के बाद यहाँ पे iOS 17.0 आ चुका है जो कि Public Beta वर्जन का iOS version है। और अपडेट के बाद यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो तीन जीबी से घट गई है। पहले जब मैंने Developer Beta इंस्टॉल किया था उस टाइम पे तो 10-12 जीबी कितना तो घट गई थी, लेकिन यहाँ पे अब ये ठीक है क्योंकि उतना जो है अनस्टेबल नहीं है ये अपडेट। और नया modem फर्मवेयर भी आपको देखने मिलेगा जो कि है two dot zero four dot zero one, और नया बिल्ड नंबर जो है वो है twenty one A five two seven seven J. अब यहाँ पे इसके अंदर क्या कुछ नया है ये एक एक करके मैं आपको नहीं बताने वाला क्योंकि बहुत ज्यादा कुछ नया है और इसकी ऑलरेडी वीडियो मैंने बनाई हुई है। लिंक आपको पिंड कमेंट में, जब आप कमेंट बॉक्स खोलेंगे तो वहां पे पहला ही कमेंट में आपको उसका वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वो देख लेना, आपको What's new सब समझ में आ जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से भी आप चेक कर सकते हैं वो वीडियो को, उसमें पूरे डिटेल में बताया, थर्टी टू मिनट्स की वीडियो है, सारे आपको जो भी नए फीचर्स है वो देखने मिलेंगे और काफी सारे नए फीचर्स है इसके अंदर। अभी अभी हम लोग Battery health चेक कर लेते हैं। पहले का बता चुका हूं कि हंड्रेड परसेंट थी, अभी डाउनलोड इंस्टॉल करने के बाद क्या Battery health गिरी है, तो Battery health नहीं गिरी क्योंकि ये जो अपडेट है Public Beta वाला, ये बेटा थ्री जैसा ही है, Developer Beta थ्री जैसा, जिसके अंदर over heating, excessive battery drain और एक्सेसिव Battery health ड्रेनेज का प्रॉब्लम आपको नहीं देखने मिलेगा। बैटरी आपको उतनी अच्छी देखने नहीं मिलेगी Battery life जितनी iOS 16 पे थी, लेकिन iOS 17 के बेटा वन से काफी ज्यादा अच्छी देखने मिलेगी। और मैं ये इसलिए सब बोल सकता हूं बिना आप टेस्ट किए भी, क्योंकि ऑलरेडी मैं यहाँ पे वही अपडेट चला रहा हूँ। कैसे वही अपडेट चला रहा हूँ, और ये आंसर उन लोगों के लिए भी है जो लोग चाहते हैं कि Developer Beta से Public Beta पे जाए, तो क्या आप जा सकते हैं Developer Beta से Public Beta पे, वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ पे मेरे iPhone 14 प्रो मैक्स पे मैं सेटिंग जनरल और अबाउट के अंदर जाके आपको बताता हूँ कि iOS वर्जन कौन सा है और सेम चीज मेरे 14 प्लस पे जिसमें मैं Public Beta चला रहा हूँ उसमें भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए iOS वर्जन कौन सा है, एग्जैक्टली सेम बिल्ड नंबर आपको यहाँ पे देखने मिलने वाला है iOS 17.0 21A 5277J, यानी कि जो iOS 17 का Developer Beta है वही Public Beta है और दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है। एप्पल ने यहाँ पे जो एक्चुअल में खराब सॉफ्टवेयर अपडेट था वो पहले डेवलपर्स के लिए निकाला और तीन अपडेट्स के बाद यहाँ पे Public Beta आप लोग के निकाला जो कि काफी ज्यादा स्टेबल है पहले के मुकाबले। तो क्या आप Developer Beta से Public Beta पे जा सकते हो? अभी बिल्कुल भी नहीं जा सकते, लेकिन हाँ अगले अपडेट में जरूर आप जा सकते हैं, किसी भी कंप्यूटर की आपको जरूरत नहीं। सेटिंग जनरल सॉफ्टवेयर अपडेट में आप चले जाएंगे, यहाँ पे चेकिंग फॉर अपडेट दिखाएगा, जब नया अपडेट आएगा अगला वाला बेटा 4 वाला या Public Beta 2 वाला, और यहाँ पे बेटा अपडेट्स में जाके आप चूज कर पाएंगे कि आपको 17 का Public Beta चाहिए या फिर 17 का Developer Beta। अगर आप Developer Beta पे अभी हो, आपको Public Beta पे जाना है, अगले अपडेट के अंदर आप डेवलपर से पब्लिक पे आ सकते हो। लेकिन मैं आपको फिर से बता रहा हूं इसमें कोई भी फर्क रहने वाला नहीं, क्योंकि दोनों अपडेट एग्जैक्टली सेम है और अब से दोनों अपडेट जो है वो एग्जैक्टली सेम ही आगे बढ़ती चली जाएगी। तो ये थी पूरी कहानी दोस्तों iOS 17 के Public Beta की, जो कि 6.25 जीबी का अपडेट है। आपको डाउनलोड इंस्टॉल करना है, कर सकते हैं, उतना रिस्क नहीं है। मैक्सिमम एप्लीकेशन जो है आपके अच्छे से ही काम करेंगे और मैं अपने प्राइमरी फोन पे जो चीज यूज कर रहा हूँ उस हिसाब से आपको बता रहा हूँ कि सारी चीजें जो है ऑलमोस्ट सही तरीके से काम कर रही है। iOS 16 15 के जो बेटास आते थे वैसे प्रॉब्लम्स यहाँ पे अब नहीं है। जो Battery health गिरनी थी वो हमने हमारे फोन की गिरा चुके, अब आपके फोन की Battery health उतनी सीवियर जो है नहीं गिरने वाली, लेकिन हाँ battery life जो है आपको पहले के मुकाबले थोड़ी कम देखने मिल सकती है। लेकिन ये भी एप्पल जो है धीरे धीरे फिक्स कर रहा है और बेटा अपडेट्स अब आपको रेगुलर देखने मिल जाएंगे अगर आप Public Beta डाउनलोड इंस्टॉल करते हो तो। तो क्या आप iOS 17 का Public Beta डाउनलोड इंस्टॉल करेंगे, मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.